आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी मैं हूँ आपके साथ मयूरी सिर्वास्तव पडोती देश नेपाल में देर रात 6.3 तिर्वता का भुकम पाया जिसके जट के राजधानी दिल्ली समेत पूरे उत्तर भारत में महसूस किये गए नेशनल सेंटर फॉर सीमो लौजी के अनुसार भुकम आठ नवंबर की रात करीब एक बचकर 57 मिनट पर आया जिसका एपिसेंटर नेपाल के मडीपूर में रहा इसकी गहराई जमीन से 10 किलो मीटर नीचे थी वहीं भारत के 5 राज यूपी बिहार राजस्थान दिल्ली उत्राखंट की धर्ती भी भुकम के जटकों से काब गई दिल्ली एंसी आर में भुकम आने के बाद लोग घरों से बाहर निकलाएं तो वहीं पर कुछ लोगों ने वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर भी शेयर किये हैं वहीं यूपी के कई बुलंद शेहर नुएडाल लकनव आमेठी सीतापूर में भी भुकम के जटके देखने को मिलें बता दें भुकम के जटके से पूरा उत्तर भारत का पुठा बता दें भुकम के जटके महसूस किये गए जिसका लोगों ने वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर भी वाइरल किया गया बता दें भारत के पांच राज यूपी दिली बिहार राजस्थान उत्राखंड की धरती भी भुकम के जटकों से काप उठी तस्विरों में आप देख सकते हैं भुकम के जटके महसूस हो रहे हैं लखनव से हमारे समवादाता रितेस सिर्वास्तव हम से जुड़े हैं वहीं बुलंद शेहर से समवादाता विशाल हम से जुड़ेंगे और गोरकपुर से हिमानसू हम से जुड़ेंगे सबसे पहले हम रितेस के पास चलेंगे रितेस लखनव में भुकम्प की क्या इस सिती रही और क्या तीवरता ना पी गई जी मैयूरी मैं बता दू कि लखनव में जो भुकम्प का छित्र बना था वो चार दस्मलों नौ की तीवरता आशी की है इसका जो चेंद्र थाना वो नैपाल का मरीपूर था उसके बाद से रात में दो बज़े जट्के मेसिज के गए मैयूरी दो बार जट्के मेसिज के ग उसके बाद रात एक बसके राट फाओन मिनट पर यहां पर भुकम के घड़के मेसिज के दिया मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि कुल्ची रोड था एक बहु अजला इमारत यहां पर है लखनाव विकास प्राजिकरर का मैं चैमरामेंट से तो हूँगा इस बार बेल्ड जब रात में भागे हैं तो कुछ लोग इसमें भी फसे हैं जल्दी की चतर में अब आप मैं अपको गिन के दिखाना चाहूंगा एक डोर थीज चार पार छे साथ आज आज नो दस करमचा पंग्रा से उकर की विल्डिंग है और जब इस तरह का भुकम यहां पर आया है तो कुछ लोग हमारे साथ देथ जब दवा है वह कंबाने के बाद दिनों जब चन्ते में भात करेंगे इस तरीके से अपने महतुष किया तित्ने मजी की घटना है क्या लगा आपको यह वच्चे 5 मिनेट बे पर फोर यह पर पलंग में इना हिल रहा था इस पलंग इह इस प् सबमाइब एक यह पर शक्रवाइब के अजिए लगानियु आप पारी खाल एक जगार्गी ऑन रुटम निगे जगादे को मैं झालने हैं छुटने अज थी भीना पारी कोर्डम सबस्टराइब में करी दो टोड़ एक करी किरा एक अजिए विल्डिक्ट में आजए आप two प् च्टीर में आखे लोग के सकते संसोरा पूसा ठी और एंड एक जडिए ज़ो को ओगे लगा लग। जर्टीर पिर एक जड़ सेेंगे साइडर इन ज़या है किस तरह का ऐब हुच्छ बट। वारात्मौर इपने मदियातों में कुछ दूआ? इपने मदिया को तो आपने इपने परीवार की बेटेस्टों से अब यहां रहे हुआ कि अवी जाना प्रेवार को लिटेश। हिमांसु के पास चलेंगे हम हिमांसु वहां कैसे इस्थिती रही भुकम को लेकर कितनी तीव्रता ना पी गई भुकम के लोग को लोग कितनी तो यहीं गई भुकम के जच्चे मातूस किये गए हैं तो ऐसे में और अचानक रात में तंपे जच्चे मातूस होने को अब अपके गई गरों घिक्राइब लगए वोड़ा साहतार की लगर आप है कि सही कि तुकी भुकम की जच्चे मातूस कि एग तो एसे में लोग अपने अश्ने घरों से बाहर के ले आए हैं। अश्ने घरों से बाहर के ले हैं। और कितनी तीवरता में भुकम को नापा गया विशाल हम चलिंगे रितेस के पास रितेस क्या भी भुकम को लेकर कोई ऑफेसली जानकारी दी गई है कोई अलर्ट किया गया है जानकारी जो अभी वहमलों को प्राप्तु है उसकता पर अभी कोई हताहत नहीं हुआ है पर देश में कोई गटना नहीं हुई है अभी लोग सबस्ट है और नेपाल में जो नेपाल का मरीपूर जो सेंद्र बताया रहा था, वहाँ पर जन्हानी के वामले सुननी को आ हैं, लेकिन हमारे अपर प्रदेश में ऐसी कोई घटना सामने नहीं आई हैं, कि जिस्ते ही हो सके कि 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 अ कहीं है, आ कहीं कहीं यह लगता है, कि कहें के जिवारी चाहित में की वीक उतन आ ही जिनों के सामने भूखन पाया और रात में लोग खागनी की कोछिष किये हैं, वहाँ अजिला भी उन्हाना थे, क्या हुआ था नहीं महानिक भूखन है, क्या हुए था हुआ था? रात में एक मुझे बाहर से ही आया है, तो इसके काफी तगा हुआ गाई मेरी, लेकिन इसी जीज उपन वाया है, अड़वडा को उखे, फूरा बेड़, असला पुरमार असला पिले सरजिये 10, 12 सेकंड से वह हो तारहा है, ते बाज ही अल्पा पंटा इसेर है, जो उसके बा का महा जोआ बहुत, मेरा बेटबाथी बहुत तर गया बेटबेजी बहुत से लेकिन अम्ने का वा-ज़ है, अगर सु़भारा आता है, तो देखेंगे, फुर्पा करेंगे की नीचे उसका के अच्छे, आवज जो चीने से खाए, पुझेने से आने में 11 मंजिल से आपी त लिए पर बात चरने के लिए हम उन्चे भी बात करेंगे उन्चे भी जानकारी लेंगे कि आपने जब यहां पर महसुत किया जब तो पैसे आप लोगों को सचित किये जब पर से लिए जब पर कम के समय नहीं पर जाता है लिए इसके लिए मैं आपको बता दूँ हम लोग तो हमको तो सुभाय जानकारी हुई हैं हम उन्चे लोग हैं और जो बाती लोग हैं उन लोगों में अन्ने लोगों को यहां पर उन्चे गाया और बुलाया लेकिन किसी कल जादे सिकान होने के तारण दूंद रही कुल जो लोग जग रहे हैं तो एक बिसरे को जढ़ा करें वो इस पार्च में आज़े मान्चू करेंगे हिमान्चू बुकम का केंदर नेपाल रहा तो नेपाल में कैसे स्थिती रही वहां क्या कुछ नुकसान हुए हैं माली की मैपाल से मरीपूर में इसका ठेजर्ब नौपा गया है हलाशी ऐक खिल बता देना ह्ग दे जेया हुँए हो घिणक मानना होता है विजानिवे, पूरी परकित जब केटनिकल क्लेट रखी है या हुनका पें जवालमों भटने सुझे सोगे होता है लिगिस अगड़ना पर चाहिए तो फिर्ट लखने से जट्टे से अपर होते हैं और जिए अए पर जाता है उसकी में लगने तो नेक्वाद फिर्टा नाति कि अगर उपर आते तो जहें चुडाते की कोई भैवा इसकी फाइदा हो जाती अप्रेंटेज़ के पास चलेंगे विसाल पाँच घंड जाते हैं जाते में तीन बार भुखा माना काफी चिंता जनक की बात है कि अपको आता दो जहां तो जहां लोग अपने घरों में तो रहते हो अपने घरों से बाहर निकल गड़ा एक तुरस्टी जगहता है खड़ हो गएते है धन्यवाद विशाल आपका हिमांशू आपका भी धन्यवाद रितेश धन्यवाद हिमांशू झाना हिमाद तया हिमान milligram कि यमान कन्यवाद़ अपन्यवाद लखनव में डेंगू का असर काफी बढ़ा हुआ है। लखनव में डेंगू के मरीजों की संख्या 98 के पार हो गई है। बता देंगू का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है। वही कही घरों में मच्छर जनिती स्थितिया पाय जाने पर नोटिस भी जारी किया गया है। पतादें गोरपूर में 150 के पार देंगू रोगयों का आकड़ा बढ़ा हुआ है। लगातार डेंगू अपने पैर पसार रहा है। राइबरेली में भी डेंगू पीरतों की संख्या लगातार बढ़ रही है। पतादें हाली में 42 लोगों में खतरनाग बीमारी की पुष्टी हुई है। लगनओं में डेंगू का आसर लगातार बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। हाली में 42 लोगों को इस खतरनाग बीमारी की चपेट पे ग्रसित पाया गया। पिछले पांस दिनों में हर रोज करीब 36 मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही राइबरेली में डेंगू की मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। 24 घंटों में चार लोगों की डेंगू रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इस खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ लखनव से हमारे समवादाता विवेक शाही हम से जुड़ेंगे और गोरकपूर से हिमानसू। सबसे पहले हम हिमानसू के पास चलेंगे। हिमानसू देंगू के मरीज लगातार बढ़ते जा रहे हैं। गोरकपूर में क्या कुछ इस्तिती है। कि गोरकपूर से दितते हैं कि इतने भी एक रहे हैं कि इतने भी आर्पोर कि बाद करें बड़ा कि बात करें भी करें। फ्रस्की ए झाली नहीं है, लेकिन नहीं की हुआ गोड़ान की बुड़ान इसके मधद पहुचाईज गोड़ासीज लगादनि मेखी टीचन नहीं हाँ matrix है कर दो को पूरी थे यह धोहा है इसके मधद पहुचाई जाएए भास्त्त प्षिी यह मैद नहीं की जे हैं मांसू, हम चलेंगे बिवेक के पास लखनव से जुड़े हैं, बिवेक लखनव में कैसी इस्थिती है लागाता, डेंगू अपना पाओं पसार रहा है? इस तरह से उत्तर परदेश के प्रमुक सहरों की अगर बात की जाए तो सब जो है इसमय डेंगू से करा रहा है और खास तर बात की जाए राजधानी लखनों की तो इसकी इस्तिती समय सबसे ज्यादा नाजुग बनी हुई है और यहां यहां पर अब तक जो है जो आकड़ा जो है डेंगू का वो एक हजार कर एक हजार से ऊपर चल गया है एक हजार के आकड़ को क्रास कर चुका है पर स्वास्ति बाग जो है यह आकड़ा बताने में अभी हिचक रहा है लेकिन अगर बात की जाए तो एक हजार से ज्यादा संक्रमण के मामने हो चुके है वही पूर मैं कई बार से बता रहा हूं कि पिछले दस दिनों में जो सहरी इलाकों में सक्रमण का मामला आया है वह काफी ज़्यादा आया है और ग्रामिड इलाकों से अगर तुलना के जाए तो वह दूगूने से भी जादा है अगर बात की जाए कल कल की मंगलबार को जो स्वास्व में रिपोर्ट सोपी है इसने बताया कि आलम गण, आलम नगर छेत्र की अगर बात की जाये तो तस दस नय मामले सामने आये इंद्रा नगर में हो 9 नहां मामले над अर इन पूल 41 नहीं मामलों में और अधिया स्च कुछ ग्रामिरी चेत्रों पाए गए तो इस तरह से देखा जाता है मैं यूरी की जो इ offenders आता है जो सरी शेत्र नगर निखम की अंदर आता है जान नगर निगों की पूरी जिमेदारी होती है एंटी लारवा की छिड़का उसे लिखे साब सपाई और खौगिं कराने का उस एरिया में नए मामले जो है रोज की अगर बात कीज़ा तो 40 से ज्यादा संक्रमर की मामले रोजे ही आ रहा है और पिछले 5 दिनों में ये मामले दोस्तों से ज्यादा हो चुके हैं तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि लखनाओ किस हाल से गुजर रहा है डिंगू के इस संक्रमर से मैं उरी एक बार फिर से हीमांसू का रुक करेंगे हीमांसू जिस तरह से डिंगू अपना पाओ पसा रहा है उसको देखते हुए कैसी बेवस्था की गई है क्या कुछ है लग जारी किया गया है तुम आड़की गईकरण कीड़े इस नहीं चい जाए लगे। मैं के ज़ना बहुत पाइँ के लगे जवार के लियुद करणे खिद्धा लाजथ दोर्षा जायतार लिए और पर बाद की जाया है उसे तरह कि अधिकाली ते लगे हुने लगे हुने इनकुनि कर दिया रही है और कही बदीघिया है अच्छाया चिलबे से दूड़ है गोज़ाद के जाजा नहीं है उट कि यहां पर नहीं लिएया है और कहीं अजिक्ती खेत्रों में नहीं पाया गया है लेकिन तके बाउजुद धिया चालाम जै लिए गा रहा है यह को उटके बाउजुर आतु यह नहीं देखा जा रहा है कि लोगों की मौत लगाचार हो रही है लोगों के प्लिटलिक रहते हैं कि उसी मौत हो जा रही है लेकिन पटाते फुर्ट से निच्छल बैठा है इमानसु जिस तरह बता रहे हैं कि मौतों का आकड़ा भी अब बढ़ने लगा है कोई विवस्थाइं नहीं की गई है तो किसकी लापर वाही सामनी आ रहे हैं क्यों एक्शन नहीं लिया जा रहा है अस्पतालों में क्या कुछ तैयारियां अभी तक की गई है अभी तरह से ब्लडों की गई है अडिया जिया जाता है जो उसके लिए नहीं पर लगाजाता है लेकिन उसके लिए रुझेटर चाहिए अजिए सब्सक्राइब परिफ इस सब्सक्राइब दिपार्टेरें लिया जा रहा है। कि पास नहीं होती है वहागी परतासनी को पुरी तरह से अभिचारी को लगे वह उड़े होएं चिसी तरह से आप निकाय चुना हरा हैं तो कोई भी बदल भुझी कि आप पकुरते हैं आप यहाथा से नुगताथ करने वाले लोग हो यहाथ पर नगम के जो सफाई करणी हूं अधिर प्रफाब करते हैं तो बढ़ा प्रफाब जाएघा नारवा जाएगे था देनगे तो बिदिन ने काटने वाले मच्छा होते हैं तो इसके बाद जो जाड़ा लगता है और इसके अदर भी तरह से तरी में दर होता है है तो यह अदिए प्लेटलेटी पीतन है वह नही लगनाव से बिवेक करेंगे बिवेक कई घरों को मच्छर जनत इस्थितिया पाए जाने पर नोटिस जारी किया गया है और क्या कुछ तायारियां लगनाव में की गई है कैसी विवस्ता है डिंगू के मरीजों को देखते हुए अगर कहीं ऐसी दिक्कते उसको मिलती है तो वहाँ पर नोटी जारी करता है अब कहीं भी पानी कठा ना होने दिए तुस Pengma देखो किराने के व्यांटे में लिए लंबीहों लॉगा रही हैं और चल्ष कटेने लिए EL commentर मॉन साला और गया लोग्री को यहां पर संचारी बनाए कि लिए वहाां पर मरीज अभी बीख अब यह भी अपना इलाज करा रहा है और वहां पे जो है आदे से ज्यादा मरी जो बेड़ है वो फूल हो चुके हैं अगर ऐसी स्थिति बनती है कि पूरे अगर बेड़ फूल होते हैं तो बेड़ मुहया कराया जाने कि पूरे इंतजाम भी सौज़वाग द्वारा किया गय तो अकल जो है मंडरलय उक्तोरोसन जेकब ने इंद्रानगर और गाजीपूर सेक्टर के जो बड़े इलाक्य है यहां पे जो जुगी बस्तियां है उनका निरच्षड किया है और वहां पे ऐसी सित्याओं उन्होंने पाई है गंदगिया उन्होंने देखी है यहां अशान ऐसे भी हैं जो एंटी लहरवा की छिड़काओं की अगर बात की जाए फोगिंग की बात की जाए तो इससे अभी वो इलाके वन्चीत पाये जा रहा है मैयूरी लक्नाव से विवेक धन्यवाद आपका गोराकूर सीमासू धन्यवाद आपका देंगू अपना पाउं पसार रहा है देंगू लक्नाव सहीत कई जिलों में लगातार बढ़ता जा रहा है मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है गोरापूर में 150 के पार पहुचा टेंगू रोग्यों का आकड़ा लगातार मरीजों के आकड़ों में बृद्धी हो रही है समाजबादी पार्टी के वरिष्ट नेता पूरु मंत्री आजम खान की बिधान सभा सदस्ता रद करने के मामले में आज फिर सुनवाई होगी वहें जस्टिस डिवाई चंद्रचूर की बेंच मामले की सुनवाई करेगी जहां आजम खान की तरफ से पीच तमरम कोर्ट में पेश होंगे दरसल कल से रामपूर बिधान सभा उपचुनाओं के लिए नामांकन होगा जिसको लेकर आज की सुनवाई काफी एहम मानी जा रही है बता दे की रामपूर की MP MLA अदालत ने S.P. नेता आजम खान को भड़काउ भासर देने के मामले में 28 अक्टूबर को दोशी करार देते हुए 3 साल कैदों और 6 हजार रुपे जुर्माने की सजा सुनाई थी समाजवादी पाटि के वरिष्ट नेता पूरु मंतरी आजम खान की बिधान सभा सदसतारद के मामले में आज फिर सुनवाई होगी कल से रामपूर बिधान सभा उप्चुनाओं के लिए नामांकन होगा आजम की बिधान सभा सदसता रद करने का मामला है जोसकी आज सुनवाई होगी जस्टिस डिवाई चंडरचूड के बेंच मामले की सुनवाई करेगी बता दें आजम खान की तरफ से पीची तंबरम कोट में शामिल होंगे कल से रामपूर बिधान सभा सीट पर नामांकन होगा इस खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे समवादाता विवान्सुम्स जुड़ेंगे विवान्सु आजम खान की बिधान सभा सदसता रद होने की मामले में आज सुनवाई होगी कि आज पर जाए तो अगर देखें विवान्सुम्स जुड़ेंगे तो आजम खान की जो रामपूर सीट है और साथी साथ है जो उत्तरप्रदेश में एक लोग सभा सीट और एक विधान सभा सीटों पर मैं अगर देखें तो पुनह मद्दान हो रहा हो रहा है उससे ठीक पहले अब कहीं ना कहीं पीचितंब्रम की तरफ से आजम खान को के मामले में जो सुनवाई है उसके तरफ से आज पीचितंब्रम पक्स रखेंगे आपको बताएं कि बीते 28 अक्तूबर को आजम खान को मर्यादित भासा के प्रयोग के मामले में जिसमें पे आरोप लगा कि प्रधान-मंत्री मोधी और साथ रामपूर के तद्कालीन कैलेक्टर को उपर उन्होंने आव मर्यादित भासा का प्रयोग किया था उसी मामले मुनें 3 साल की सजा और 6000 का जुर्माना लगा था और उससे ठीक पहले अभी बात करें तो समझवादी पार्टी के नेता ये आरोप लगा रहे हैं कि जल्द से चुनाओ की तिथी बहुत जल्द तै की गई है और उपचुनाओ में थोड़ा समय होना चाहिए था वहीं आपको बताएं की देखें तो कल से रामपूर में रामपूर के विधानसवा उपचुनाओ पे नामांकन की प्रक्रिया सुरू हो जाएगी और माना यह जा रहा है कि आज समझवादी पार्टी और भारती जनता पार्टी जो भी दल वहां से चुनाओ लड़ेंगे उनके प्रत्यासियों का बेंच आज फैसला सुनाएगी वहीं आपको बताएं कि अगर देखें तो दस नौंबर को उपचुनाओ की तारीख तैक अब दी गई है और कल से नामांकन शुरू है जी विवानसू आज सुप्रीम कोट अपना फैसला सुनाएगा तो क्या लगता है क्या कुछ सुनवाई में फैसला आ सकता है जी आपको बताएं कि दीवाई चंद्रचूर जो की अभी अगर बात की जया तो महत कुछ समय पहले चीश-जस्टी साफ इंडिया हुए है और राश्पती द्वोपदी मुर्मुर्ग की तरफ से उन्हें इसे पद्व का जिम्मा मिला है वो इस फैसले को देख रहे हैं और आपको बताएं कि दीवाई चंद्रचूर की तरफ से कहा गया पीची तमरम को कि आप इस मामले को लेकर हाई कोट क्यों नहीं जाते हैं तो उनका साफ तोर पे कहना था कि हाई कोट दो दिन के लिए बंद है और मैं चाहता हूँ कि आपकी बेंच इस फैसले को सुनाए और इस पर पुनाह विचार करें जिससे अगर देखे तो नयाय मिल सके ऐसा पीची तमरम का कहना है और उनका कहना है कि अब देखे तो तारीखों का एलान हो चुका है अगर दो दिन हम वेट करेंगे तो कही ना कहीं हमें नयाय नहीं मिलेगा अब देखने वाली बात यह होगी कि मानिय दीवाई चन्दचूर की तरब से फैसले पे क्या कहा जाता है और क्या फैसला सुनाई जाता है मगर कही ना कही देखा जाए तो समझवादी पार्टी के तमाम कारे करता पदाधिकारी इस बात का अपेक्सा लगा के बैठे हुए है कि आजम खान को निर्दोस साबित किया जा सके और उनका कहना है कि ऐसे कई बार हुए है कि नेता कलेक्टर और तमाम लोगों को चुनाई देते हैं मगर कहीं ना कहीं आजम खान ऐसा कोई भासे का प्रयोग नहीं किये हैं और उनका कहना है कारेकरताओं का कहना है कि आजम खान की तरब से कहा गया था कि ये तन्खवाही लोग हैं और उन्होंने मयावती यानि की BSP सुप्रीमों का जिक्र करते हुए DM से जूता साफ कराने की बात कही थी इनी सब चीजों को लेकर उनको तीन साल की सजा हुई है और शेमेई-6000 का उन्हें जुर्माना लगा है अब देखने伪आली बात यह होगी कि इस्फैसले में क्या सुनाया जाता है स्टीजी आई डीवाई चंदचूर की तरब से जे विवानसु कल रामपूर विधान सभा उपचुनाओ के लिए नामांकन होगा इसके लिए क्या कुछ तैयारियां की गई है जी आपको बतादे कि आज कहीं ना कहीं देखे तो सभी राज़िती दलों के अंदर में एक सियासी हलचल देखने को मिल लई है भारती जनता पार्टी पूरे धंखम के साथ इन दोनों अगर बात करें तो रामपूर के विधान सभा सीट और मैंपूरी के लोग सभा सीट पूरे धंखम के साथ पूरे जाच परक के और पत्यासी उतारने में लगी है तो कि यह सीट्य देखा जा तो समझवादी पार्टी की परंपराइगत सीट रही हर दोनों सूह लगातार समझवादी पार्टी के नेता जीतते हुए आ रहे हैं तो कही ना कहीं भारतिजनता पार्टी के चनौति होगा Karna 24 देखा यह जा रहा है कि रांपूर के अंद्धा में कोई ओवीची चेहरे को भारती जनता पार्टी उतार रही सकती है वहीं बात की जाए मैंपूरी में तो मैनपूरी में किसी यादो परिवार के ही व्यक्ति को समझवादी पार्टी की तरब से उतारा जा सकता है तो भारती जनता पार्टी कहीं ना कहीं देखा जाता है और आने वाले दिनों में देखने वाली बाती ये भी होगी कि जनता किस पर विश्वास जताती है अब तक के लिए इतना ही देजमिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच